जब मैं कॉलेज में अपने स्टूडेंट से बात करता हूँ, उनसे पूछता हूँ कि बेटा स्कूल के 12 साल में आपको कोई ऐसा Teacher याद है जो आपकी ज़िंदगी में बड़ा इंपॉर्टेंट उसने रोल प्ले किया हो? तो मैक्सिमम स्टूडेंट कहते हैं वो, सर यस, एक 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 ऐसे Teacher हमारी ज़िंदगी में थे जिन्होंने हमें guide किया और उनका बिहेवियर, उनकी बातचीत हमें बहुत अच्छी लगती थी। और कुछ ऐसे भी स्टूडेंट मिले जो वो कहते थे कि नहीं सर, हमारे अभी तक तो हमारा कोई ऐसा Teacher आया नहीं, हमें तो जो Teacher मिले वो डांटने धमकाने वाले, पिटाई करने वाले, अपने रौब में रखने वाले, अपने आप को बड़े अकड़ू अकड़ू किस्म के जो होते हैं ना वो मिले। याद रखिएगा, हर बच्चे को एक अच्छा Teacher चाहिए, वो ऐसा Teacher जो उसको शाबाशी दे सके, जो उसके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा करे, जो उसके अंदर बिलीव लेकर आए कि बेटा तुम कर सकते हो। याद रखिएगा, अगर एक एवरेज स्टूडेंट या कोई ऐसा स्टूडेंट जिसका पढ़ाई में दिल नहीं लगता, वो बेचारा घर पर रहता है, घर पर भी उसको यही सुनने को मिलता है, उसके पेरेंट्स कहते हैं यार तुम कुछ नहीं कर सकते, तुम जिंदगी में कुछ नहीं कर सकते, कुछ तो पढ़ लो। उसको डांटते हैं, पता नहीं क्या क्या कहते हैं, और फिर वो स्कूल में आता है तो स्कूल में फिर वही डांट खाता है वो Teacher से, बैठ जाओ तुम्हारे बस का नहीं है, तुम क्या पढ़ोगे यार, तुम्हारे बस का नहीं है पढ़ना, तुम तो सिर्फ बातचीत करो, तुम तो हंगामे करो, तुम नहीं पढ़ सकते। तो बच्चे के अंदर जो बचा कुचा कॉन्फिडेंस होता है ना, वो भी मर जाता है। बच्चा तलाश कर रहा है कि मुझे एक ऐसा Teacher मिले जो मेरी पीठ थपथपाए, जो मुझसे भी कहे वेरी गुड यार, शाबाश शाबाश बेटा शाबाश। ऐसे Teacher की तलाश करता है बच्चा भी। उसको भी चाहिए कि कोई मेरी तारीफ करे, कोई मेरी पीठ थपथपाए, कोई मुझे भी मुझे भी शाबाशी दे। तो प्लीज़ ऐसे बच्चों को डिस्करेज मत कीजिए, उनको एंकरेज कीजिए आगे बढ़ने के लिए। मैं उन टीचर्स से अपील करता हूं जो बच्चों को डांटते हैं और उससे कहते हैं कि तू कुछ नहीं कर सकता। यार वो भी कर सकता है, ज़रा देखो उसके अंदर, देखो क्या यूनिक चीज़ है। एल्बर्ट आइंस्टीन ने कहा था कि यार अगर आप किसी मछली से कहोगे कि पेड़ पे चढ़ जाए तो वो चढ़ सकती है? नहीं चढ़ सकती यार, मछली का काम तैरना है, पानी में रहेगी वो। तो हर बच्चा एक ही फील्ड में नहीं जा सकता, हो सकता है उस बच्चे में कोई और टैलेंट हो, आपने उस टैलेंट को निकालना है। एक अच्छे Teacher की मैं आपको निशानी बताता हूं, वो Teacher होगा जो उस बच्चे में से बेस्ट बाहर निकालेगा। उसका बेस्ट बाहर अगर आपने निकाल लिया ना, और आपने देख लिया कि यार इस बच्चे की स्ट्रेंथ क्या है, वो समझ के बाहर निकालो। और याद रखिएगा, हर बच्चे में एक यूनिक टैलेंट होता है जो किसी में नहीं होता। मैं उन आज इस वीडियो के मैं माध्यम से, इसके वीडियो के ज़रिए मैं उन Teacher से अपील करता हूं कि प्लीज़ बच्चों का बेस्ट देखिए और वो उसके अंदर से बाहर निकालिए, उनके अंदर बिलीफ पैदा कर दो यार, उसमें बिलीफ पैदा कर दो कि तुम कर सकते हो, why not you, तुम क्यों नहीं कर सकते? जब वो कर सकता है तो तुम क्यों नहीं कर सकते? तुम ज़रूर कर सकते हो, मेहनत करो बेटा, बहुत अच्छा, वेरी गुड। फिर आप देखिएगा वो बच्चा क्या कर जाएगा।
ऐसी बहुत बायोग्राफीज, ऑटोबायोग्राफीज मैंने पढ़ी हैं, उसमें यही देखा गया है कि कुछ स्टूडेंट्स, कुछ बच्चे वो बचपन में इतने इंटेलिजेंट नहीं थे, उनकी ज़िंदगी में एक अच्छा Teacher आया, उनकी ज़िंदगी में एक अच्छा guide करने वाला आया, उनकी ज़िंदगी में एक अच्छा Mentor आया, उसने उसकी ज़िंदगी को निखार के रख दिया। और आप देखेंगे बड़े बड़े लोगों से मिलेंगे ना आप, वो यही बताएंगे कि यार हमारी ज़िंदगी में इस Teacher का रोल बहुत बड़ा रोल है, अगर ये Teacher नहीं होता तो शायद आज मैं जो हूँ वो नहीं होता। तो प्लीज़ उन बच्चों को एंकरेज कीजिए, उन बच्चों में से जिसे कहते हैं ना, उनको भी अप्रिशिएट करो। यार अप्रिसिएशन तो एक ऐसी दवाई है जिससे दुनिया की हर बीमारी दूर हो जाती है। पढ़ाई का शौक पैदा करो उसके अंदर। आपको याद होगा जो तारे ज़मीं पे जो फिल्म थी आमिर खान की, उसमें क्या दिखाया है? यही दिखाया है, every child has a unique quality. वो जो बच्चा जो है वो घर में वो डांट खाता है, उसे डिस डिसलेक्सिया की बीमारी होती है, वो वर्ड्स को पढ़ नहीं सकता, अल्फ़ाबेट्स को। तो घर में उसको माँ बाप डांटते हैं, स्कूल में उसको सारे पेरेंट्स डांटते हैं, वो सॉरी टीचर्स डांटते हैं। तो वो कहता है कि यार मैं क्या, वो परेशान हो जाता है बेचारा। पेरेंट्स जो है वो उसके, उससे जो है वो उसको बोर्डिंग स्कूल में भेज देते हैं उसका फादर, वहाँ वो बेचारा और अकेलापन फील करता है। फिर उसकी ज़िंदगी में एक Teacher आता है जिसका रोल आमिर खान ने प्ले किया है। तो वो उस बच्चे को समझता है और उसकी जो बेस्ट है वो पेंटिंग में अच्छा होता है, बच्चा आर्टिस्ट होता है, उसकी वो चीज़ बाहर निकालता है और उसके अंदर ऐसा कॉन्फिडेंस पैदा कर देता है। आप देखिए वो बच्चा और पढ़ाई के दूसरे सब्जेक्ट में भी अच्छा करने लगता है। सारे Teacher हैरान, पेरेंट्स हैरान कि यार ये बच्चे में इतना इंप्रूवमेंट कैसे आ गया। क्यों? क्योंकि बच्चे को समझ के उसके तरीके से उसको पढ़ाना सीखा था उसने। तो मैं उन टीचर्स से अपील करता हूं कि प्लीज़ उन बच्चों को समझें, उसके अंदर क्या बेस्ट है, क्या स्ट्रेंथ है उसकी, उसको बाहर निकालें। और मैं उन स्टूडेंट से और दूसरे लोगों से अपील करता हूं कि प्लीज़ ऐसे Teacher ढूंढिए जो अच्छे Teacher हो, वाकई अच्छे हों। अच्छे इन द सेंस ऐसे भी हों, आपको ऐसे भी मिलेंगे जो सिर्फ अपने मतलब के लिए बेटा तुम ये कर लो और इस तरह जो है वो ज़्यादा अच्छे नहीं होंगे। आप ऐसा Teacher, आपको Mentor वो होगा जो आपको सिखाएगा, सिखा के कहेगा बेटा आगे निकल जाओ। कोई भी एक अच्छा Mentor, एक अच्छा Teacher आपको सिखाएगा और कहेगा बेटा आगे निकल जाओ, रुको मत, अपने पास रोकेगा नहीं वो। ये जो जितने भी बाबा होते हैं, पीर होते हैं, ये अपने पास रोक लेते हैं अपने शागिर्दों को। वो कहते हैं बेटा जो मैं कह रहा हूँ वही करो और मेरे पास ही रहो, आगे मत निकलो। वो आगे बढ़ने नहीं देंगे उसको, वो नहीं चाहेंगे कि वो आगे निकले, वो उसे छोड़ के जाए, क्योंकि उसको अपनी तारीफ़ करवानी है। वो अपने गुलाम चाहता है, वो ऐसा आदमी चाहता है जो मेरे पास ही रहे, मेरी तारीफ़ करता रहे। ऐसे लोगों से बचिए, ये imposter होते हैं, धोखेबाज, पाखंडी।
आपको ऐसा Mentor चाहिए जो आपको सही guide करे, ज़िंदगी के रास्ते पे आपको निकाले और आपको एक सही डायरेक्शन दिखाए। याद रखिएगा, अगर आपको ज़िंदगी में सही डायरेक्शन मिल गई ना तो आप मंजिल तक ज़रूर पहुंचोगे। और जिन लोगों को डायरेक्शन सही नहीं मिलती वो मंजिल में कभी नहीं पहुंचते, वो भटक जाते हैं इधर उधर। तो मंजिल में पहुंचने के लिए आपको सही डायरेक्शन का मिलना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको डायरेक्शन मिल गई तो मंजिल आपको ज़रूर मिलेगी। सही डायरेक्शन मिलेगी तो सही मंजिल भी मिलेगी। चाइनीज़ के एक, जो बहुत बड़ा इसका चाइनीज़ का एक एक्सप्लोरर था, उसने यही कहा था। उसने कहा कि आप हज़ार मील भी चल लोगे ना, अगर आपकी डायरेक्शन सही नहीं है तो आप मंजिल तक पहुंचोगे नहीं। आपने देखा होगा ना, तो जैसे एयर, एरोप्लेन में पायलट होता है, वो हल्की सी डायरेक्शन चेंज करता है तो आप इंडिया से पाकिस्तान निकल जाते हो, इधर करता है तो इंडिया से चाइना निकल जाते हो। तो वो डायरेक्शन अगर परफेक्ट होगी ना तभी आप इंडिया पे उतरोगे। तो इसीलिए एक अच्छा Mentor ढूंढिए, और अच्छा Mentor वही होगा जो आपको guide करके आगे आगे जाने के लिए प्रोत्साहित करेगा, मोटिवेट करेगा, इनकरेज करेगा कि बेटा और आगे निकलो, और आगे निकलो, निकल जाओ, मुझे मत देखो, मैंने आपको सिखा दिया, आप और आगे निकलो। उसकी कामयाबी पे खुश होगा वो, उसे अपनी तारीफ नहीं कराएगा, उस, उसकी खुद की तारीफ करेगा कि बेटा वेरी गुड यार, क्या यार तुमने क्या काम किया, बहुत अच्छे, तुम बहुत कुछ कर सकते हो। एक अच्छे Teacher में अगर ये बात आ गई कि यार बच्चे में मुझे बिलीफ पैदा करना है, बच्चे के अंदर ये बिलीफ पैदा कर दो कि यार हमने जो किया है ना वो हम कर सकते हैं। आज के हमारे स्टूडेंट में जब वो ग्रेजुएशन करके बाहर निकलता है ना, तो अब यकीन कीजिए उसके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होता, उसमें बिलीव नहीं होता। उससे आप पूछो तो ये नहीं पता कि यार मुझे नौकरी मिलेगी नहीं मिलेगी, मैंने बीकॉम ऑनर्स किया है तो मैं कुछ कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, उसे डाउट होता है। वो डाउट क्लियर करना ज़रूरी है। लोग एजुकेशन तो ले रहे हैं लेकिन नॉलेज गेन नहीं कर रहे। मैंने आपके पिछले दो तीन वीडियो में भी ये बात कही थी कि एजुकेशन तो ले रहे हैं लेकिन नॉलेज नहीं ले रहा है, और नॉलेज नहीं ले रहा तो विजडम कहाँ से आएगा। तो प्लीज़ ऐसे Mentor ढूंढिए, उन Mentor का आपको मैंने निशानी बताई है, वो Mentor अच्छा होगा जो आपकी मदद करेगा और आपसे कहेगा आगे निकल जा बेटा, मेरे पास मत रहना, मुझे तुम्हें अपना शागिर्द गुलाम नहीं बनाना है, आगे निकल जाओ, मेरे से गाइडेंस लो। हाँ ठीक है, as a teacher, as a guide मैं आपकी हेल्प करूंगा, मैं आप एज ए एक्सपीरियंस जो मेरे को मिला है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा और अपना एक्सपीरियंस बता के आपको आगे निकाल दूंगा, लेकिन रुकना नहीं बेटा, आगे निकल जाना। लेकिन जो लोग ये कहेंगे नहीं नहीं मेरे पास ही रहो, मैं जो बता रहा हूँ वही चलते रहो। आपने ऐसे लोगों को भी देखा होगा जो अंधविश्वास होते हैं, किसी ने कुछ कह दिया कि भाई इस टाइम पे ये काम करना और उनका इत्तेफाक से वो काम हो जाता है, को कोइंसिडेंटली वो काम हो जाता है, तो लोग समझने लगते हैं अरे यार इसने मुझे वो बताया था, मेरा ये काम हो गया, ओहो। वो अंधविश्वास बढ़ता चला जाता है, इतना बढ़ता चला जाता है, इतना बढ़ता चला जाता है। जैसे आपने वो पीके फिल्म में देखा होगा, कि वो अनुष्का का जो फादर है वो उसकी जो है वो उस साधु की बात मानता है उसकी, तो वो उसी के कहने पे चलता है। वो उसकी और अपनी बेटी के दिमाग में भी ये डाल देता है कि बेटा ये जो है तेरा वो लड़का जो है वो सरफराज वो धोखेबाज है। लेकिन आप ऐसे लोगों से बचो जो लोग आपको अपने उसमें छत्र छाया में रखते हैं, अपनी गुलामी में रखते हैं, बेटा मैं जो कह रहा हूँ वो करो, ये मत करना, ये नहीं करना, वो वो सब पाखंडी है। ऐसे लोगों को चुनो जो आपको सही guide करें और आगे निकालें, ज़िंदगी के रास्ते पे आगे निकाल दें, बाकी सब बेकार है। तो दोस्तों उम्मीद है आज की वीडियो में आपको ये टॉपिक बहुत पसंद आया होगा। इसी तरह के अच्छे अच्छे टॉपिक्स आप भी मुझे भेजिए ताकि मैं अच्छे अच्छे टॉपिक्स पर वीडियो बनाऊं, आपकी पसंद का वीडियो बनाऊं। कोशिश मेरी यही रहती है कि जितना नॉलेज हम शेयर करें, नॉलेज एक ऐसी चीज़ है जिसको जितना बांटो उतनी बढ़ती चली जाती है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी है। कल आपसे फिर मुलाकात होती है एक नेक्स्ट वीडियो, एक नए एक अच्छे टॉपिक के साथ। Thank you very much.